पारिस्थिति की तंत्र का संतुलन किसी किनारे पर लडखडा रहा था। वही जानवर जिन्हें उन्होंने एक बार शिकार किया था। अब लुप्त प्राय हो रहे थे। उनकी संख्या निर्माणहीन शिकार और आवास के नुकसान के कारण घट रही थी। यह बोध कॉर्ब वह आदमी जो एक समय जंगल में बागों का पीछा करता था, अब उनके जीवन के लिए समर्थन करता पाया गया। वह बे आवाजों के लिए एक आवाज बने। अपनी प्रसिद्धि और प्रभाव का उप्योग करके भारत के लुप्त प्राय बड़े बिल्यों के कारण क बढ़ावा देने के लिए उनके प्रयासों ने भारत के वन्यजीव संरक्षन के इतिहास में एक मेहत्वपूर्ण मोड ला दिया।